Hello students, हम लोग देख रहे हैं Chapter 1, Our National Fruit, Mango, Class 5, Subject, Maths आप लोगोंने last time question number 20 तक देखा था, आज number question number 21 से start करेंगे तो question है, answer the following questions on the basis of table मतलब table को देखके answers देने हैं तो यहाँ पर type of mango लिखा हुआ है और rate per kg per kg का मतलब होता है 1 kg का भाव type of mango कौन कौन सी है? तो बदाम, बदाम 1 kg 60 रुपेज तोता पूरी 1 kg 40 रुपेज हाफ फोस 1 kg 50 रुपेज लंगडो 1 kg 70 रुपेज केसर और लास्ट में है केसर के 1 kg के 150 रुपेज तो देखते हैं क्वेस्चन क्या है? सूधा बेंड 22 थ्री केजी बदाम मैंगो 3 kg बदाम मैंगो सुधा बेंड बाय करते है तो वो कितने रुपे पे करेंगे? यह क्वेस्चन है तो रेट पर केजी मैंगो का बदाम का 1 kg का कितने रुपे है? वो देखना है तो यहाँ पे लिखा हुआ है 1 kg बदाम is at 60 रुपेज तो रेट पर केजी मैंगो is रुपेज 60 तो रेट पर 3 kg मैंगो is how much? क्योंकि यहाँ पे पूछा है 3 kg बदाम मैंगो खरी दिये तो उसके लिए how much money does she pay? तो 60 into 30 1 kg का 60 तो 3 kg के लिए how much? तो 6, 3, 18 और पीछे का 0 multiplication करने के ज़रूरत नहीं है यह आपको पता होना चाहिए कि 6, 3, 18 होता है और जब कभी भी question में 0 हो पीछे की और multiplication में तो सीधा पीछे की और 0 लगा सकते है तो यह answer लिखा हुआ है मैंने last में यह लिखना बहुत important है 10, सूधा बेन पेज रुपेज 180 माया बेन बाइस 5 केजी तोटा पूरी मैंगोज एंड जया बेन बाइस 4 केजी हाफ फूस मैंगोज माया बेन ने खरीदी है तोटा पूरी और जया बेन खरीद रहे है हाफ फूस How much amount do they pay individually? individually का मतलब होता है अलग-अलग करके वो कितने पैसे pay करेंगे to the shopkeeper shopkeeper को कितने रुपे देंगे अलग-अलग करके तो यहाँ पर 1 केजी तोटा पूरी का rate ढूनना पड़ेगा सबसे पहले तो 1 केजी तोटा पूरी है रुपेज 40 तो यहाँ पर हमें कितने केजी के लिए रुणना है 5 केजी के लिए तो rate पर केजी तोटा पूरी इस रुपेज 40 तो rate of 5 केजी तोटा पूरी how much 1 कीलो का 1 कीलो तोटा पूरी का 40 रुपेज तो 5 कीलो तोटा पूरी के लिए कितने रुपे therefore 5 into 40 5 को multiply करना है 40 के साथ so therefore the answer is रुपेज 200 5 fours are 20 और पीछे का 0 लगा दिना है multiplication ऐसे मैं जैसे बता रही हूं ना आए तो आप लोग 5 into 40 यह means 40 into 5 कर सकते हो next यह हमने डुणडा माया बेन के लिए अभी हमें डुणना है जैया बेन के लिए तो जैया बेन को बेन ने खरीदी है 4 केजी हाफूस तो 1 केजी हाफूस के लिए है रुपेज 50 तो हमें कितने किलो के लिए डुणना है 4 केजी के लिए so rate of per केजी हाफूस is रुपेज 50 so rate of 4 केजी हाफूस is equal to how much so again 15 into 4 so that is 200 तो यहाँ पर अगेन हमें 5 पोर्जा 20 और पीछे 0 तो यह हो गया हमारा answer तो देखते हैं statement क्या लिखनी है thus माया बेन पेज 200 रुपेज for how many केजी बेंगोस 5 केजी तो ता पूरी and जया बेन पेज रुपेज 200 for 4 केजी हाफूस तो यह हो गया हमारा question number 2 का answer question 3 देखेंगे राजिंद्र भाई बाई 4 केजी लंगडों and नरेंद्र भाई बाई 2 केजी केसर मैंगो राजिंद्र भाई ने 4 किलो लंगडों खरी दी है और नरेंद्र भाई ने 2 केजी केसर मैंगों खरी दी है who will pay more कौन जयादा पे करेगा how much कितना जयादा पे करेगा तो यहाँ पर सबसे पहले 4 केजी लंगडों की rate देखने पड़ेंगे की कितने है हमें टेबल में दिखाया था कि 1 केजी लंगडों के है रुपीज 70 जैसे कि टेबल यहाँ पर दीख रहा है आप लोगों को यहाँ पर लंगडों के है 70 रुपीज तो rate of 1 केजी लंगडों इस रुपीज 70 तो rate of 4 केजी लंगडों इस इक्वल टू हाँ माज मतलब एक की लोग का 70 तो 4 केजी के लिए हाँ माज therefore 70 इंटू 4 इस इक्वल टू 280 यह कैसे आया 7 फोर्जा 28 और पीछे 0 सिद्धा मल्टिप्लिकेशन नेक्स्ट नरेंद्र भाई बाई 2 केजी केसर तो पहले 1 केजी केसर के पैसे देखने पड़ेंगे तो टेबल में है केसर के 150 रुपीज पर केजी एक केजी के हैं तो रेट ओफ 1 केजी केसर इस इक्वल टो रुपीज 150 सो रेट ओफ 2 केजी केसर हाँ माज एक केजी के 150 तो 2 केजी के लिए ढूनना है धेरफ़र 150 मल्टिप्लाई बाई 2 आंसर इस रुपीज 300 15 टूजा 30 और पीछे का 0 ये करने के लिए आप लोगों को टेबल साना बहुत ज़रूरी है तो टेबल की प्रक्टिस करनी है ये हो गया आप लोगों का 4 केजी के लिए और 2 केजी मैंगोस के लिए रेट अभी किसने ज्यादा पे किये बहुत टूनने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि दोनों में से किसने ज्यादा पे किये आप वियसली ये 2 केजी केजर किसने खरीदी है तो 2 केजी केजर खरीदी है नरेंद्र भाई ने यहाँ पे लिखा है नरेंद्र भाई ने तो केसर का रुपेज 300 ज्यादा है 280 से तो who will pay more तो यहाँ पे लिखना है नरेंद्र भाई will pay more लेकिन कैसे पता चलेगा तो यहाँ पे एक और statement लिखनी है rate of 2 kg केसर मतलब यह kg केसर minus rate of 4 kg लंगडो 2 kg केसर की कितने रुपेज है यहाँ पे हमने ढूंडाता रुपेज 300 and rate of 4 kg लंगडो के लिए हमने कितने ढूंडे है 280 रुपेज तो जिसके यह जो लिखा है उसी के नीचे उसका answer लिखना है rate of 2 kg is 300 and rate of 4 kg लंगडो is 280 तो 300 minus 280 तो answer आया रुपेज 20 तो यह 20 रुपेज किसने ज्यादा पेज किये होंगे जिसने 2 kg के सर खरीदी है क्योंकि 2 kg के कितने है रुपेज 300 तो यहाँ पे answer में last में statement लिखना है thus नरिंद्र भाई बेज रुपेज 20 more than राजिंद्र भाई मतलग इसी लिए नरिंद्र भाई पे करेंगे 20 रुपेज ज्यादा किसे? राजिंद्र भाई से तो यह था हमारा question number 3 तो अभी question number 4 next time देखेंगे तब तक आप लोगों को यह वाले sums प्रक्टिस करने है प्रक्टिस करेंगे